हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग ओल ओफ यू, स्वागत करता हूँ आपका अपने प्रिवार इनोवेशन वाइफा इस्टडी में तो आशा करता हूँ आप बढ़िया होंगे और आपके ट्यारी भी बढ़िया चल रही होगी तो जैसा कि आपको पता है अब हमारे डेली क्लास रहती है शाम शात बजे जिसमें हम एगरिकल्चर के क्योशन कवर करते हैं जेट, आईशार और बियच्चु के लिए तो जितने भी फ्रेंड्स क्लास को देख रहे हैं जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया अथ क्लास को लाइक कर दीजीगा शेर नहीं किया अपने दोस्तों पास तो एक बार क्लास को शेर कर दीजीगा ताकि सभी दोस्तों को क्लास का ला मिल सके चैनल पे नहीं है तो चैनलों को सिस्काइब के लेना पास में लेके बेल आइकन को प्रेस के लेना ताकि न्यू अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे चलिएगा फ्रेंड्स फर्स्ट नमर क्योशन देखिएगा आपकी शामनी है राजस्तान में रवी मोशम की परमुख दिलहनी फोशल है मंशूर, चना, राजमा, उड़त तो फर्स्ट नमर क्योशन में आपका राट एंस्ट रोगा वो हुजेगा चना यानि बी ओपसन आपका यहां पे राट एंस्ट रोगा राजस्तान में रवी मोश्रम की पर्मुक दिलहनी फशल है तो चना आपका यहां पर राजस्तान होगा अगला क्यूशन देखिए आपका राजस्तान में रवी मक्का कहां बोया जाता है बाश्वाडा, जैपूर, टॉंग, अजमेर तो सेकंड क्यूशन में आपका राणी पर रौश्रम की पर्मुक दिलहनी है तो त्री नमब क्यूशन में आपका राणी पर होगा नैक्स क्यूशन देखिए अगला क्यूशन आपके शामनी है चार नमर क्योंसन है राजस्तान में पान मेती की खेती किष जिले में परमुक्ताशे होती है तो चार नमर क्योंसन में आपका राइट एंसर होगा वो हुझेगा नागोर यानि c option आपका यहां पैर राइट एंसर होगा अगला question देखिया, five number question आपके सामने है, राजस्तान में पसुचिक्ष्या महविडाले स्थित है, बिकानेर वलबनगर, उद्यपूर जालावार, बिकानेर उद्यपूर, जयपूर दोस्था, तो five number question में आपका राइट एंसर होगा, वो जिगा बिकानेर वलबनगर यानि ए होगा, राजस्तान में पसुचिक्ष्या महविडाले स्थित है, तो बिकानेर, और वलबनगर आपका राइट एंसर होगा, अगला question देखिया, six number question आपके सामने हैं, Qution है, राजस्तान में पसुल चिकसिया महाविदाले कितने हैं? 1, 2, 3, 4 तो 6 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा, वो होजेगा 2 यानि B option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा, विकानेर और वुलबनगर में ठीक न, राजस्तान में पसुल चिकसिया महाविदाले कितने हैं? तो 2 आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा अगला Qution देखिया, 7 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में शिंचाई का सबसे परमुक स्रोथ कौन सा है? जलास्य, नहरे, कुवे, टूबे तो 7 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा राजस्तान में शिंचाई का सबसे परमुक साधन है, वो कौवे है यानि C option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा अगला Qution देखिया, 8 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में कुल वास्तिविक शिंचित शेतर कितना है? 32 परतिशत, 34 परतिशत, 36 परतिशत, 38 परतिशत तो 8 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो यह 38 परतिशत यानि D option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा अगला Qution देखिया, 9 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में कुल KVK कितने है? राजस्तान में कुल KVK कितने है? 42, 33, 28, कोई नहीं तो 9 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो यह 42 यानि A option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा राजस्तान में कुल KVK है, वो 42 है ठीक है? अगला Qution देखिया 10 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में कुल भूमी का सिंचित छेतर फल कितना है? राजस्तान में कुल भूमी का सिंचित छेतर कितना है? 32, 34, 36, 38 तो 10 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो हुझेगा 32 यानि A option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा जस्ट उससे पहले हमने 8 नमर Qution किया था वो देख लीजीए गा दुबारा 8 नमर Qution किया था वो था कुल वास्तिक सिंचित छेतर कितना है? तो इसमें आपका राइट एंसर होगा लेकिन यहाँ पर 10 नमर Qution है उसमें पुछा गया राजस्तान में कुल भूमी का सिंचित छेतर कितना है? तो आपका राइट एंसर होगा 32 यानि A option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा अगरा Qution देखिया ग्यारा नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में कुल कर्शी जलवाई उखंड कितने है? 5, 10, 11, 15 तो ग्यारा नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वह यहाँ यहाँ 10 यानि B option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा 12 नमर Qution देखिया आपके सामने है तो ग्यारा नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वह यहाँ 12 यानि C option आपका यहाँ पर राइट एंसर होगा अगला Qution देखिया 13 नमर Qution आपके सामने है Qution है राजस्तान में कम पेदावार का परमुख कारण है तो 13 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वह यहाँ 12 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में कम पेदावार का कारण है अधिक तापमान कम मिर्दव उर्वरता कम वह ऐसमें वर्षा ओल अफ दीज तो 14 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा ओल अफ दीज आपका यहाँ पे राइट एंसर होगा ठीक है D option आपका यहाँ पे राइट एंसर होगा नेक्स Qution देखिया है 15 नमर Qution आपके सामने है राजिस्तान में कर्शी अभियांतरी की वै तकनिकी महाविदाल्य कहां स्तीत है बिकाने जालावार उद्यपूर शिक्कर तो 15 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो होजेगा जालावार 15 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा उद्यपूर यानि C option आपका यहां पर राइट एंसर होगा राजिस्तान में कर्शी अभियांतरी की वै तकनिकी महाविदाल्य कहां स्तीत है तो उद्यपूर आपका यहां पर राइट एंसर होगा अगला Qution देखिया 16 नमर Qution आपके सामने है Qution है राजिस्तान में शुषक वै अर्ध शुषक छेत्रों में गेहूं को पानी की आवसकता होती है लगबग 600 mm 12, sorry 200, 15, 75 तो 16 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो जिगा 600 यानि ए उप्षन आपका यहां पर राइट एंसर होगा शुषक और अर्ध शुषक शेत्रों में गेहूं को पानी की जो आवसकता होती है वो 600 होती है ठीक है 17 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में दूद विज्ञान एयों खाद्य परदोगी की महाविदाले कहां स्तित है जालावार, उद्यपूर, विकाने, दुरुगापूर तो 17 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो होजीगा उद्यपूर यानि B option आपका यहां पर राइट एंसर होगा अगला Qution देखिए 18 नमर Qution आपके सामने है राजस्तान में खरीब में अधिक चेतर में बोई जाने वाली फशल कौनशी है राजस्तान में खरीब में अधिक चेतर में बोई जाने वाली फशल कौनशी है मक्का, जवार, बाजरा, कपास तो 18 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो जीगा बाजरा है वो अधिक चेतर में बोई जाने वाली फशल है C option आपका याँ पे राइट एंसर होगा 19 नमर Qution देखिएगा आपको शामने है राजस्तान में खरीब मोशम की परमुक दलहनी फशल बताना आपको राजस्तान में खरीब मोशम की परमुक दलहनी फशल है चमुला, उडद, मूंग, अरहर तो 19 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो होजिगा मोंग याँ C option आपका याँ पे राइट एंसर होगा अगला Qution देखिएगा 20 नमर Qution आपको शामने है आज की क्लास का लाजस्तान है राजस्तान में खरीब की परमुक दलहनी फशल है तो 20 नमर Qution में आपका राइट एंसर होगा वो होजिगा याँ C option आपका याँ पे राइट एंसर होगा राजस्तान में खरीब की परमुक दलहनी फशल कौनशी है तो आज की क्लास में हमने 20 Qution कवर किये हैं सभी आपको समझ में आगे होगे अगर फिर भी कोई भी Qution में आपको डाउट लगती है तो मुझे comment box में comment जुरू करें जैसे ही next class होगी उस class में आपकी doubt को clear किया जाएगा क्लास पसंद आई है तो दिल से like कर देना और ज़्यादा अपनी दोस्तों पास share कर देना ताकि सभी दोस्तों को क्लास का ला मिल्स के चैनल पे नहीं है तो चैनलों को subscribe के लेना पासिवल के email आइकन को प्रेस के लेना ताकि new update आपको time to time मिलती रहे तो आज की class में इतना ही मिलते है next class में तब तक जे ही जे भारत